अगर आप जानना चाहते हैं कि DSP ki salary kitni hoti hai, DSP को कौन-कौन से facilities मिलती हैं, इसके अलावा DSP का प्रमोशन किस तरीके से होता है, तो आज के इस ज़बरदस्त वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से आपको समझ में आने वाली हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं DSP के बारे में, then बात करते हैं सैलरी, प्रमोशन एंड facilities के बारे में। ठीक है, चलिए देखिए DSP का जो बैच है वो कुछ इस तरीके से होता है। इसमें थ्री स्टार्स होते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये बैच होता है और इसमें थ्री स्टार होते हैं। और वो DSP जिस राज्य का है यानी कि जिस स्टेट का है उस स्टेट का नाम यहाँ पर लिखा होता है। जैसे कि उत्तर प्रदेश का यदि DSP है तो यहाँ पर यूपी लिखा होगा, मध्य प्रदेश का है तो एमपी लिखा होगा, ऐसा ही नाम लिखा होता है। ठीक है, जिस स्टेट का DSP होगा उस स्टेट का नाम यहाँ पर लिखा होगा और थ्री स्टार लगे होंगे। ठीक है, चलिए अगर हम बात करें फुल फॉर्म की तो DSP का जो फुल फॉर्म है वो होता है डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस। इसको हिंदी में कहते हैं पुलिस उपाधीक्षक या फिर पुलिस उप अधीक्षक। ठीक है, स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि स्टेट पीएससी राज्य के पुलिस विभाग में, पुलिस डिपार्टमेंट में DSP की भर्ती करता है, जिसे अन्य सुविधाओं के साथ आकर्षक वेतन मिलता है। DSP का पद जिम्मेदारी के साथ साथ कई चुनौतियों से भरा होता है। इस पद पर आसीन व्यक्ति का कोई निश्चित कार्य समय नहीं होता है, क्योंकि पुलिस अधिकारी को हर समय ड्यूटी पर रहना पड़ सकता है। पुलिस अधिकारी अपने क्षेत्र में कानून व्यवस्था के रखरखाव के लिए जिम्मेदार होता है। वह कानून और व्यवस्था के मामलों में पुलिस के कार्यों का नेतृत्व करने वाला व्यक्ति होता है। कौन होता है? DSP, deputy superintendent of police. ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं कि DSP को सैलरी क्या-क्या मिलती है और इसके अलावा क्या-क्या अदर facilities मिलती हैं। अपने क्षेत्र में कानून व्यवस्था को बनाए रखने की चुनौती और पद की जिम्मेदारी के साथ DSP को एक आकर्षक वेतन और अन्य भत्ते दिए जाते हैं। एक DSP को वेतन बैंड यानी कि पे बैंड 9,300 से 34,800 में ग्रेड पे 5,400 यानी कि 5,400 के साथ वेतन मिलता है। यानी कि DSP के लिए जो पे बैंड है वो 9,300 से 34,800 और ग्रेड पे जो है वो 5,400 के साथ होता है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी बहुत ही ज़रूरी हैं। और इसके अलावा अदर facilities मिलती हैं जो हम आपको आगे बताने वाले हैं। चलिए बात करते हैं कि अदर facilities क्या-क्या मिलती हैं। बिना किसी कीमत पर या मामूली किराए पर स्वयं और कर्मचारियों के लिए निवास, यानी कि किराए पर, ठीक है, मामूली किराए पर यानी कम किराए पर मिल जाएगा आवास, या फिर बिना किसी कीमत के लिए जो आवास है वो मिलता है एक DSP को, अब DSP के लिए, और उसके साथ जो एम्प्लॉयज़ होते हैं, जो कर्मचारी होते हैं, उन सभी के लिए निवास दिया जाता है सरकार की तरफ से।
ठीक है। सुरक्षा गार्ड और घरेलू नौकर जैसे रसोइया और माली मिलते हैं। ड्राइवर के साथ एक आधिकारिक वाहन होता है, एक ड्राइवर और एक ऑफिशियल व्हीकल होता है, ठीक है। एक टेलीफोन कनेक्शन जिसका बिल सरकार द्वारा भुगतान किया जाता है, यानी कि एक टेलीफोन कनेक्शन मिलता है जिसका जो बिल है वो सरकार पे करती है, ठीक है। बिजली के बिलों का भुगतान सरकार द्वारा किया जाता है। आधिकारिक यात्राओं के दौरान उच्च श्रेणी आवास, जब वो आधिकारिक यात्राएं करते हैं उसके लिए क्या होता है, हाई क्लास का आवास मिलता है उनको, रेजिडेंस मिलता है, ठीक है। स्टडी लीव्स के लिए अवकाश जिसका खर्च सरकार द्वारा वहन किया जाता है, यानी कि यदि DSP स्टडी करना चाहता है तो उसका जो जितना भी खर्चा है वो सरकार पे करेगी, सरकार देगी और उसके लिए लीव्स मिलती हैं, यानी कि छुट्टियां मिलती हैं, ठीक है। पति या फिर पत्नी को पेंशन, तो ये सुविधाएं मिलती हैं एक DSP को। बात करते हैं DSP के प्रमोशन के बारे में, यानी कि DSP का प्रमोशन किस तरीके से होता है, ठीक है। DSP का जो फर्स्ट प्रमोशन है वो एएसपी की पोस्ट पर होता है। एएसपी का फुल फॉर्म क्या होता है? एडिशनल सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, यानी कि अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक, ठीक है। उसके बाद यदि प्रमोशन होता है तो किसका पोस्ट मिलता है? एसपी का पोस्ट मिलता है। एसपी का फुल फॉर्म क्या होता है? सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, हिंदी में कहते हैं पुलिस अधीक्षक, ठीक है। उसके बाद यदि प्रमोशन होता है तो उसको एसएसपी का पोस्ट मिलता है, सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस का पोस्ट मिलता है, ठीक है। उसके बाद यदि प्रमोशन होता है तो डीआईजीपी का पोस्ट मिलता है, यानी कि deputy inspector general of police का पोस्ट मिलता है। उसके बाद यदि प्रमोशन होता है तो इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस का पोस्ट मिलता है। उसके प्रमोशन के बाद additional director general of police का पोस्ट मिलता है। यदि उसके बाद भी प्रमोशन होता है तो डीजीपी यानी कि डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस का पोस्ट मिलता है, ठीक है। तो DSP का जो प्रमोशन है कुछ इस तरीके से होता है जैसा कि हमने आपको बताया। ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए। अगर आप सैलरी, प्रमोशन, facilities इन सभी से रिलेटेड वीडियो देखने चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Salary Adda को, जहां पर आपको मिलती है सैलरी, प्रमोशन एंड facilities इन सभी से रिलेटेड वीडियोज। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। या फिर आप किसी अदर ऑफिसर की सैलरी जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम एनालिसिस करेंगे, then उस टॉपिक पर वीडियो बनाएंगे।